हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Sonal में। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊँ सबसे पहले आप तक पहुँचे। दोस्तों, बहुत दिनों से आप सब लोग के कमेंट आ रहे थे कि newspaper कौन सा रीडिंग करते हैं और कैसे रीडिंग करते हैं, उस पर एक वीडियो बनाइए। तो चलिए आज इस टॉपिक पे हम लोग एक वीडियो बनाते हैं। जैसे कि मैं बताता रहता हूँ कि मैं पढ़ता हूँ the Indian express, तो आज वही newspaper है मेरे पास। ये आज का पेपर है, जनवरी twenty four twenty twenty two, New Delhi. तो चलिए इस पेपर को हम लोग कैसे पढ़ते हैं और किस तरीके से पढ़ते हैं वो आपसे मैं बात करता हूँ, ठीक है। बहुत सारे लोग ये भी पूछते हैं कि द हिंदू हम पढ़ सकते हैं कि नहीं, या टाइम्स ऑफ इंडिया पढ़ सकते हैं कि है या नहीं, ठीक है। तो मैं ये बता दूँ कि सबसे पहले आप एक तो दो कैटेगरी के होंगे, एक जिनकी इंग्लिश बहुत बढ़िया होगी और एक जो अभी इंग्लिश सीख रहे होंगे। तो हम लोग इंग्लिश सीख रहे हैं वाले फेज में हैं, ठीक है। तो हमें the Indian Express, Times of India paper ही पढ़नी चाहिए, क्योंकि द हिंदू का वोकैब जो है, उसकी जो लैंग्वेज है, आपको उसको समझने में टाइम लगेगा। वो उन लोगों के लिए जिनको इंग्लिश पहले से आती है, उनकी वोकैब अच्छी है, क्योंकि उसमें जिस तरीके से यूज़ किया गया होगा आप, आपको उसको समझने में ही बहुत सारा टाइम लग जाएगा। तो मैं यही सजेस्ट करूँगा। और द हिंदू वैसे भी एक पेपर है जो यूपीएससी के लिए ज़्यादा मतलब मायने रखती है, तो हमारे लिए हम लोग bank एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो मुझे ऐसा लगता है कि the Indian express काफ़ी सही newspaper है। मैंने आज तक द हिंदू नहीं पढ़ा है, the Indian express ही पढ़ा है। इसकी लैंग्वेज आपको पढ़ने में भी समझ में आएगी, इसके वोकैब आपको समझ में आएंगे, इसमें इसके आपको आप जो लाइन बाय लाइन पढ़ोगे तो आपको इसका समझ में आता है, ठीक है। तो आपने the Indian express पढ़ना चाहिए मेरे हिसाब से। वैसे आपको समझ में आता है तो आप द हिंदू भी आप पढ़ सकते हो, क्योंकि बहुत सारे टीचर हैं जो द हिंदू का सेशन लेते हैं। तो देखिए उनकी इंग्लिश बहुत स्ट्रांग है, उनको पता है, उनकी इंग्लिश बहुत सही एक अच्छे लेवल पे, ठीक है, हमारी नहीं है। तो हमें उस उन टीचर से मतलब नहीं है, हमें तो अपनी इंग्लिश ठीक करनी है। तो यदि हमें अपनी ठीक करनी है तो उसके लिए ये बेस्ट newspaper है the Indian express, ठीक है। तो इसमें हम लोग बात करते हैं कि इसमें हम, हम लोग को, को पढ़नी कैसे है, ठीक है। सबसे पहले आपको इसमें newspaper पढ़ने से पहले, bank किसी एग्जाम की प्रिपरेशन करने से पहले इंपॉर्टेंट ये है कि हमें आसपास के न्यूज़ से अवेयर रहना है, मतलब जो कंट्री में वर्ल्ड में चल रहा है उस, उससे हमें अवेयर रहना है, ठीक है। सबसे पहले हमें फ्रंट पेज को पढ़ना है। फ्रंट पेज में हम लोग बात कर लेते हैं, जैसे ये है income of poorest fifth plunged 53% in 5 years, those at top surged. आपको लैंग्वेज से पता चल गया होगा द हिंदू का, और इससे आप में आप इसका हर एक वोकैब पता कर रहे हैं, आपको पता लग रहा होगा कि ये कहना क्या चाह रहा है, ठीक है। फिर यहाँ से हम इसको स्किम कर लेंगे। स्किम करना क्या चाहते हैं, एक नज़र में पढ़ लीजिए। In a trend updated since economic liberation in an annual income of the poorest 20% of Indian household. इस तरह से पढ़ते पढ़ते लास्ट तक पढ़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे डेटा दिया हुआ है, how Covid depend depends distress divine, ठीक है। उसके बाद ये पढ़ लेंगे, correcting mistake of past PM on बो, बोस स्टैच्यू। सुभाष चंद्र बोस के स्टैच्यू पे जो मोदी जी ने बोला था करेक्ट, करेक्टिंग मिस्टेक्स ऑफ पास्ट, तो यहाँ से भी आपको सब पता चल रहा होगा कि बोलना क्या चाह रहा है। इसको एक बार में हम पढ़ लेंगे। Prime Minister Narendra Modi unveiled a hologram statue of Netaji Subhash Chandra Bose at India Gate on Sunday and said the country is correcting mistakes, ठीक है। इसको एक बार में पढ़ लेंगे कि ये था न्यूज क्या, ठीक है।
फिर हम यहाँ पे आएंगे, German navy chief quits over remarks of Ukraine. German navy जो ने जो है वो छोड़ दिया है, किसके रिमार्क पे, यूक्रेन के, के रिमार्क पे। ये हल्का सा इसको पढ़ लेंगे कि ये क्या है, ठीक है। Canada death concern anxiety in Gujarat village. देखिए आपको निगेटिव न्यूज, न्यूज़ से बचना है, जैसे ये निगेटिव न्यूज़ है तो आपको नहीं पढ़ना, क्योंकि पता है यदि आप निगेटिव न्यूज़ पढ़ते हो या पैंडमिक वाले कुछ भी न्यूज़ पढ़ते हो तो उसके बाद आप क्या करोगे, गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज करोगे, जो नहीं करना है। ये लॉन्ग टर्म में सही नहीं है कि हम Newspaper में निगेटिव चीज़ें पढ़ें और गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज करें, ये बहुत गलत है, ठीक है। आप फर्स्ट पेज पढ़ लेते हो, उसके बाद आप सीधा लास्ट पे जाओ। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। लास्ट हमारा है स्पोर्ट्स पेज, पेज नंबर ट्वेल्व, ठीक है। ये बहुत सारे लोगों, लोगों का फेवरेट पेज होता है, मेरा भी था। तो आप इसको पढ़ के यहाँ से क्या है, आपको ये पढ़ने से क्या होगा, एक तो आपको इंटरेस्ट आएगा यदि आप क्रिकेट या फुटबॉल वगैरह जो भी है स्पोर्ट्स से, से जानते हो, ठीक है। तो आप इसलिए पढ़ो कि हम, हमें रीडिंग ठीक करनी है, इसलिए नहीं कि हम स्पोर्ट्स के न्यूज़ पढ़ रहे हैं, ठीक है। Virus stops play, it doesn't player test positive India out of Asian cup, ये फुटबॉल के बारे में, ठीक है। तो आप इसके बारे में यदि रीडिंग अच्छी करनी तो आपको, आप एक बार इसे पढ़ सकते हो यदि। और ये चीज़ आपको रेगुलरली करना है, ऐसा नहीं कि आपने एक दिन पढ़ लिया फिर दो दिन का गैप ले रहा है फिर तीसरे दिन पढ़ रहा है। कंस मैं जो बोलता रहता हूँ कि रीडिंग से ही इंग्लिश ठीक हो सकती है, यदि आप कंसिस्टेंटली सिक्स मंथ रीडिंग करते हैं तो आप मुझे फिर से इसी वीडियो में कमेंट करके बताइएगा कि, कि भैया या सर मेरे इंग्लिश बहुत सही हो गया पहले से, सिर्फ और सिर्फ रीडिंग करने से। लेकिन आपको रेगुलर करना पड़ेगा, कंसिस्टेंट रहना होगा, ऐसा नहीं कि आप कर कर करके छोड़ देंगे ना तो फिर नहीं हो पाएगा आपसे, ठीक है। जैसे फिर आप ये कर सकते हैं नो कम्स ऑफ कंफर्ट, इसको पूरा पढ़ सकते हैं। इससे क्या, Kohli red fielder super charger bat batter, ठीक है, यहाँ पे है, या पढ़े या नहीं पढ़े, Virat could have carried on for two years Shastri, तो ये रवि शास्त्री का ओपिनियन है, तो आप इसको नहीं भी, भी, भी पढ़ सकते हैं। बट ये वाला जो बड़े बड़े पैसेज है लिखा हुआ, इसको आप पढ़िए, इस, इसको पढ़ने से आपकी रीडिंग स्किल डेवलप होगी और आपको उससे एग्जाम में बहुत बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। आप एक बार स्पोर्ट्स पेज पढ़ लेते हैं, उसके बाद आप बैक में आते हैं, यहाँ पे द वर्ल्ड के बारे में है, ठीक है। तो आपको, आपने क्या करना है इसमें द वर्ल्ड के बारे में सबसे पहले आप हेडलाइन सबके पढ़ लो, UK law maker claim she was fired over her Muslim faith, तो ये वाला एक बार पढ़ लीजिए, स्किम कर लीजिए हल्का सा कि कहना क्या चाह रहा है, क्योंकि हमें ये भी पता होना चाहिए कि आसपास की न्यूज़ क्या होती है। बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ से भी बन जाते हैं द वर्ल्ड पेज से। और एक हमारा इकोनॉमी पेज है, expenditure push for, push for states to be theme, ठीक है। हमें Newspaper ही नहीं पढ़ना, एग्जाम के लिए भी ही नहीं पढ़ना है, हमें ये भी पता होना चाहिए कि हमारे आसपास हमारे कंट्री में क्या सब चला है। H D F C capital closes one point eight billion dollar affordable housing fund, ठीक है। तो ये आप नहीं भी पढ़ सकते हो, बट जो मेन न्यूज़ है आपको देख के ही पता लग जाता है कि हाँ इससे क्वेश्चन बनने वाला है, ठीक है। तो आप उसको पढ़िए।
जिसमें इस, इसमें New Zealand orders nation wide cups, ठीक है, आप इसको पढ़ लीजिए, एक दो यहाँ से ऐसे रीडिंग के लिए पढ़ लीजिए। उसके बाद फिर आप आइए, ये आप चाहे तो पढ़ सकते हैं आइडिया एक्सचेंज, इसमें बहुत लॉन्ग होता है इसका और इससे आपकी रीडिंग भी अच्छी होगी। यदि आपके पास टाइम है तो आप पढ़िए, नहीं तो इसको छोड़ भी सकते हैं। इसमें एक्सप्लेन है, एक्सप्लेन पेज है, इसे भी रीडिंग के लिए आप चाहिए तो चाहे तो पढ़ सकते हैं, नहीं तो आप छोड़ भी सकते हैं यदि टाइम नहीं तो। मेन आपको है एडिटोरियल पेज, ये पेज आपको पढ़ना है। द इंडिया शैडो, ये भारत सब बार लिखे हैं इसको, तो आप इसको पढ़िए पूरा, इसको पढ़ेंगे आप पहले और इस आप इससे ये समझने की कोशिश करिएगा कि ये जो लिखा गया है, लिखे हैं ये, ये कहना क्या चाहते हैं। मेन हमें हमें जो एग्जाम में पैसेज आते हैं, आरसी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन जिसको बोलते हैं, उसका मतलब क्या होता है कि हमें एक पैसेज लॉन्ग दे दिया गया है और हमें उस हमें उसमें बताना है कि वो कहना क्या चाह रहा है, ठीक है। तो बस आपको एक बार इसको पूरा पढ़ के समझने की कोशिश करना है कि जो, जो ये राइटर है इसने क्या कहना चाह रहा है, उसको शॉर्ट में हम आपको बताने के लिए बोल जाए, इसलिए बोल देते कि इसको जो इत-, इतना बड़ा है इसको, इस, इसको यदि आप ten line, twelve line, fifteen line में आप बताइए तो आप उसको बता पाएंगे या नहीं, ठीक है। तो हमें वो करना है। उसके बाद फिर इसके नीचे वाला भी आता है not really a laughing matter, तो इसको भी आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। साइड बाई साइड यहाँ पे एडिटोरियल पेज आप पूरा पढ़ जाइएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें निगेटिव न्यूज आपकी नहीं होती है, फेशियल अर्थमेटिक, तो ये न्यूज आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद आपके पास टाइम बचे और, और भी आपको रीडिंग करने का मन हो तो द आइडिया पेज जो है इसको भी आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। ये पेज भी रीडिंग के लिए बहुत सही है क्योंकि ये दोनों पेज ही है जिसमें आपको लॉन्ग लॉन्ग पैसेज मिलेंगे। तो <clears throat> इसको पढ़िए और मेनली है कि इसको पढ़ना, सही से पढ़ना, क्योंकि शुरू में आपको टाइम लगेगा, वो टाइम टेकिंग होता है, तो आपको शुरू में टाइम लगेगा, तो आप उसको पहले सही से पढ़िए एक बार। जब आप पढ़ डेली रीडिंग करने लगोगे तो आप आपकी स्पीड देखोगे ऑटोमेटिक बढ़ जाती है। ये, ये खुद मेरे साथ हुआ है, मैं वैसे ही नहीं बोल रहा हूँ, ये मेरे लिए ये बहुत बेनिफिशियल रहा है, इसलिए मैं आप सबको बता रहा हूँ। आप पहले रीडिंग करोगे, एक मंथ आप रीडिंग करोगे, जब आप एक मंथ कंटिन्यूसली रीडिंग कर लेते हो तो आपको नेक्स्ट मंथ पता चलेगा कि आपको बहुत सारी चीज़ें आती है। आप रीडिंग बहुत फास्ट कर ले रहे हो, बहुत सारी लाइन आप जल्दी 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 पढ़ ले रहे हो और लास्ट में आप स्किम करके बता भी दे रहे हो कि ये कहना क्या चाह रहा है। तो बस ये करना है, आपने पढ़ना है। स्किम करने का मतलब सिर्फ ये होता है, स्किम आप तभी कर सकते हो। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि स्किम कैसे किया जाता है, मैं बता दूं, स्किम करने का मतलब सिर्फ इतना होता है कि आप रीडिंग फास्ट करके उसको बता दो शॉर्ट में कि होता क्या है। स्किम का मतलब ऐसा नहीं कि लाइन बाय लाइन पढ़ना है, Pakistan has release the public version of what is billed as its first ever nation, ऐसा नहीं पढ़ना। स्किम करने का मतलब होता है, स्किम आप तभी कर पाओगे जब आपकी रीडिंग हैबिट होगी, रीडिंग आपकी फास्ट होगी, तभी आप उसको जल्दी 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 पढ़ सकते हो। उसको रीडिंग, उसको स्किमिंग बोलते हैं कि आप एक नज़र में जान गए कि ये पैसेज कहना क्या चाह रहा है। स्किमिंग आप तभी कर सकते हो जब आपकी रीडिंग हैबिट बढ़िया होगी, बढ़िया ही नहीं बहुत बढ़िया होगी, ठीक है।
तो आशा करते हैं कि आप समझ पाए होंगे कि इंग्लिश Newspaper में पढ़ना क्या होता है, कौन सा Newspaper पढ़ना होता है। मैं सजेस्ट करूंगा द इंडियन एक्सप्रेस ही पढ़िए आप लोग, ठीक है। कोशिश करिए हार्ड कॉपी लेने का, जो ये हार्ड कॉपी है ना, हार्ड कॉपी लेने का आप कोशिश करिए, क्योंकि हार्ड कॉपी से आपको बहुत बेनिफिट होगा और इससे आपको आंख पर भी असर नहीं पड़ेगा। और यदि आप ऐप वगैरह से या मतलब वेबसाइट से पढ़ते हो तो उसमें क्या होगा आपको कि आपकी आंख पर असर हो, हो सकता है, क्योंकि आप दिन भर फ़ोन वैसे भी देखते हो, क्लासेस के लिए देखते हो, फिर आपको पता चलेगा कि इसको Newspaper को भी पढ़ना पड़ेगा उतना उसको जूम कर करके। तो इसलिए मैं Newspaper का हार्ड कॉपी ही लेता हूँ, लेता हूँ, लेता था, मतलब अभी भी ले ही रहा हूँ, उसको भी, भी मैंने बंद नहीं किया, अभी भी मैं पढ़ता हूँ। और अब तो मेरे साथ ऐसा हो गया कि जब मैंने Newspaper नहीं पढ़ता हूँ तो लगता है कि यार कुछ मिसिंग है आज, मतलब डेली रूटीन में, ठीक है। तो आपने Newspaper डेली पढ़ना चाहिए और इसको एक हैबिट की तरह लीजिए यदि आपको इंग्लिश सही करना है तो, ठीक है। Newspaper, क्योंकि देखिए हम आप ये वीडियो तभी देख रहे हैं जब आपकी इंग्लिश वीक है, है ना, हमारी भी इंग्लिश वीक थी, तो हमें भी किसी ने बताया था Newspaper पढ़ने का तरीका, जो मैं आप सब लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, और वो मेरे लिए बहुत बेनिफिट रहा है। मैंने खुद इसको यूज़ किया है और इससे प्रिपरेशन में मुझे बहुत हेल्प मिली है और मेरे इंग्लिश में अच्छे मार्क्स स्कोर भी हैं, आपने भी मेरे स्कोर कार्ड देखे हैं। तो बस बिल्कुल मैं जो कह रहा हूँ वो आप ट्रस्ट कर सकते हैं मेरे पे, एज ए ब्रदर, जो भी सर, जो भी आप लोग मुझे बोलते हैं, तो आप ट्रस्ट कर सकते हैं कि इंग्लिश Newspaper रीडिंग करके आपको घाटा नहीं होने वाला, आपको बहुत फ़ायदा होगा। और जो आप दूसरे की देखते हो एडिटोरियल वगैरह द हिंदू की, वो देखना बंद कर दीजिए, उससे कोई बेनिफिट नहीं होना। आप खुद से पेपर पढ़िए, खुद से पेपर पढ़िए, खुद से जो वोकैब नहीं समझ में आता उसका नोट्स बना लीजिए, उसको एक बार एक, एक, एक बार रिवीजन करिए, आपको पता चलेगा कि आपने एक साल छः मंथ से जो एडिटोरियल देख रहे थे ना, उतना बेनिफिट आपको दो मंथ में हो जाएगा खुद से पढ़ने से, ठीक है। ये मेरा खुद का एक्सपेरिमेंट किया हुआ है इस चीज़ पे Newspaper से, ठीक है। तो मिलते हैं जल्दी नए वीडियो के साथ। Bye bye, take care, all the very best. Channel पे पहली बार है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है, आप लोग प्रिपरेशन करते रहिए, आप लोग पढ़ते रहिए। ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये करता है कि आप पढ़िए, डेली पढ़िए और आप लोग का सिलेक्शन हो। फाइनली यही मैटर करता है कि हमारा सिलेक्शन हो, इंग्लिश में अच्छे स्कोर आए और जो भी मैंने किया उसका कुछ आउटकम निकले, ठीक है। तो मिलते हैं जल्दी नए वीडियो के साथ। टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए थे, डिस्क्रिप्शन में लिंक है टेलीग्राम का, वहाँ से आप ज्वाइन हो सकते हैं। वहाँ पे मैं सारी नोटिफिकेशन सेंड करता रहता हूँ। और Instagram पर फॉलो करना चाहते हैं तो उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से आप हमें फॉलो कर सकते हैं। चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। मिलते हैं जल्दी नए वीडियो के साथ। Bye bye, take care, all the very best. पढ़ाई करते रहिए, डेली टू डू लिस्ट बनाइए और उसको फॉलो करिए, ठीक है। बाय।